Drishti IAS के IN NEWS programme में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि कोरोना के बढ़ते मामलों के चलते हम अपने इस प्रोग्राम को वॉइस ओवर फॉर्मेट में पेश कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही स्थितियां नॉर्मल होती हैं तो हम वापस अपने पुराने फॉर्मेट में लौटेंगे। हमारी इस पहल को भी उतना ही सहयोग देने के लिए आप सभी का शुक्रिया। चलिए अब बात करते हैं अपने आज के टॉपिक की। तो हमारा आज का टॉपिक है महिलाओं का ऑनलाइन उत्पीड़न और गिटहब मामला। दरअसल ये मामला काफ़ी सुर्खियों में है, आपने समाचार में भी सुना होगा, सोशल मीडिया पर भी देखा होगा, तो इसीलिए आज हमने इस टॉपिक को अपने IN NEWS programme में कवर किया है। तो चलिए इससे जुड़ी पहले खबर देख लेते हैं। ये इंडियन एक्सप्रेस की खबर है, What is GitHub at the centre of online sexual harassment probe. तो ये हमारी पूरी खबर है। अब हम इस खबर को पहले विस्तार से जान लेते हैं, उसके बाद हम बात करेंगे अपने डायमेंशंस की। तो हाल ही में मुस्लिम महिलाओं के ऑनलाइन उत्पीड़न के मामले में एक ऐप का नाम सामने आया है। वो ऐप कौन सी है? बुली बाई। तो बुली बाई नामक इस ऐप में महिलाओं के सोशल मीडिया हैंडल से चुराई गई तस्वीरों का इस्तेमाल किया गया है और यूजर्स को महिलाओं की खरीद और बोली लगाने के लिए आमंत्रित किया गया है। आपको याद होगा कि जून 2021 में भी सोली डील्स नामक एक ऐसी ही ऐप सामने आई थी जिसमें मुस्लिम महिलाओं की तस्वीरें चुराकर उनकी नीलामी की जा रही थी। इन दोनों ही मामलों में एक बात कॉमन है, वो ये कि इनमें जिन ऐप्स का इस्तेमाल किया गया था वो दोनों ही ऐप एक US based online open source software repository सेवा गिटहब के जरिए डेवलप की गई थी। तो ये हमारी पूरी खबर है। अब इसके मद्देनज़र हम पहले अपने चर्चा के बिंदुओं को जान लेते हैं, क्या हमारे डायमेंशंस रहेंगे। तो क्योंकि गिटहब की यहाँ बात हो रही है तो सबसे पहले हम जानेंगे कि गिटहब क्या है और फिर इस पूरे मामले पर गिटहब की क्या प्रतिक्रिया है उसको हम जानेंगे। और फिर इसी के मामले में हम देखेंगे कि किसी अकाउंट को हटाना किस तरीके से होता है और उससे किस तरीके की समस्या सामने आती है। और फिर इसी के संदर्भ में भारत में साइबर अपराध के बारे में हम समझेंगे, क्योंकि साइबर अपराध से जुड़ा हुआ पूरा मामला है और इसको लेकर क्या सरकारी प्रयास किए जा रहे हैं, उन सब पर नज़र डालते हुए हम निष्कर्ष पर जाएंगे अपने। और फिर आपके मेंस को देखते हुए, मेंस एग्जाम के प्रिपरेशन को देखते हुए आपके लिए एक प्रश्न रहेगा पूरे मामले के मद्देनज़र। और क्योंकि ये पूरा टॉपिक जो है वो जीएस पेपर थ्री से जुड़ा हुआ है, साइबर सुरक्षा और चुनौतियाँ। तो चलिए अब हम जानते हैं कि गिटहब क्या है, ये किस तरीके से काम करता है और क्या इसकी जो कल्पना है, परिकल्पना है, वो किस तरीके से सामने आई, तो हम इसको पूरा समझते हैं। दरअसल गिटहब दुनिया का सबसे बड़ा open source developer community platform है।
जहां यूजर्स अपने प्रोजेक्ट्स और कोड को दूसरों को देखने और संपादित करने के लिए अपलोड करते हैं। और ये जो गिटहब है ये एक यूएसए आधारित कंपनी है। अब गिटहब की परिकल्पना की बात करें तो इसके तहत कोई भी डेवलपर यानी सॉफ्टवेयर बनाने वाला किसी सॉफ्टवेयर कोड या ऐप कोड या सॉफ्टवेयर विचार को इस प्लेटफॉर्म पर अपलोड कर सकता है और दूसरे लोग भी इन्हें बेहतर करने, त्रुटियों को खोजने और समस्याओं को ठीक करने में मदद कर सकते हैं, यानी कि जैसे कहा कि संपादित करने के लिए अपलोड कर सकते हैं इस पे। तो इस तरीके से दूसरे लोग इसको एडिट कर सकते हैं, संपादित कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो प्लेटफॉर्म है इस पर किसी भी पब्लिक प्रोजेक्ट को अन्य लोग देख सकते हैं और इसकी ज़्यादातर सुविधाएं यूजर्स के लिए फ्री होती हैं। गिटहब प्लेटफॉर्म एक गिट सॉफ्टवेयर का उपयोग करता है जिसे 2005 में open source operating system Linux के डेवलपर लाइनस टोरवाल्ड्स ने बनाया था। अब ये पूरा मामला है गिटहब से जुड़ा हुआ है, तो जाहिर है इस पर यह जानना ज़रूरी है कि गिटहब की क्या प्रतिक्रिया है इसके ऊपर। तो गिटहब ने इन ऐप्स को हटा दिया है, लेकिन ये खुलासा नहीं किया है कि इसके लिए कौन जिम्मेदार था। गिटहब का कहना है कि उत्पीड़न, भेदभाव और हिंसा भड़काने वाली सामग्री या आचरण के खिलाफ नीतियां बनी हुई हैं और इस तरह की गतिविधि की रिपोर्ट की जांच के बाद उपयोगकर्ता के खाते को निलंबित कर दिया जाता है। गिटहब की घोषित नीतियों के मुताबिक कंटेंट सम्मानजनक और गैर आपत्तिजनक होना चाहिए। इसमें दूसरों के प्रति हिंसा भड़काने या आतंकवाद के कृत्यों को संगठित करने, बढ़ावा देने या उकसाने के लिए साइट का उपयोग करने की अनुमति नहीं है। तो ये गिटहब की पूरी प्रतिक्रिया है। हम ये जानते हैं कि किसी अकाउंट को हटाया कैसे जाता है और उससे रिलेटेड क्या कोई समस्या है। अगर किसी उपयोगकर्ता द्वारा प्लेटफॉर्म के नियमों का उल्लंघन करने की सूचना दी जाती है तो गिटहब उनकी सामग्री को हटा सकता है या ब्लॉक कर सकता है और अकाउंट को निलंबित या समाप्त कर सकता है। लेकिन यहाँ एक प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम ये है कि गिटहब में कोई भी केवल एक ईमेल आईडी देकर अकाउंट खोल सकता है और एक कोड अपलोड कर सकता है। इसलिए भले ही कोई अकाउंट ब्लॉक या समाप्त कर दिया जाए, फिर भी किसी अन्य ईमेल आईडी के साथ एक नया अकाउंट बनाया जा सकता है और फिर से आपत्तिजनक सॉफ्टवेयर कोड या ऐप्स को किसी अलग नाम से अपलोड किया जा सकता है। यानी कि इसमें बहुत आसानी से आपका अकाउंट बन सकता है। अगर एक बार ब्लॉक हो भी गया तो आप दूसरी ईमेल आईडी के साथ इस पर अकाउंट बना सकते हैं। तो यहाँ ये एक इसमें समस्या है। अब हम यहाँ पर समझते हैं कि भारत में जो है मुस्लिम महिलाओं के उत्पीड़न के दोनों मामलों में कुछ ऐसा ही देखने को मिला है। कई महिलाओं ने इस बात की पुष्टि की है कि दोनों ऐप्स के मामलों में उनकी तस्वीरों का उपयोग किया गया है और कई विशेषज्ञों ने दोनों ऐप्स की कोडिंग को भी एक जैसा बताया है। इससे जुड़े कई मामले महाराष्ट्र और दिल्ली पुलिस के पास दर्ज कराए गए हैं। तो ये पूरा इस तरीके का मामला है जो इससे जुड़ा हुआ है। अब हम जानते हैं कि भारत में साइबर अपराध से जुड़े किस तरीके के क्या आंकड़े हैं, उन सब पर नजर डालते हैं। तो आंकड़ों की माने तो 2020 में भारत में साइबर क्राइम के मामलों में 11.8 प्रतिशत की वृद्धि देखी गई थी। और राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एनसीआरबी की भी माने तो 2018 की तुलना में वर्ष 2019 में पंजीकृत साइबर अपराधों की संख्या में तिरसठ दशमलव पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इसके अलावा गृह मंत्रालय के अनुसार पोर्टल पर दर्ज कुल शिकायतों में से केवल ढाई प्रतिशत ही एफआईआर में परिवर्तित हो पाती हैं। तो आंकड़े अपने आप में चिंताजनक है। तो इन सब के मद्देनज़र क्या सरकारी प्रयास किए जा रहे हैं, हम उन पर भी नज़र डालते हैं। तो भारतीय कंप्यूटर आपातकालीन प्रतिक्रिया दल यानी सर्ट इन, ये एक सरकारी प्रयास है। ये एक नोडल एजेंसी है जो हैकिंग और फिशिंग जैसे साइबर सुरक्षा खतरों से निपटने का काम करती है। इसके अलावा भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र यानी आई फोर सी है। ये क्या काम करता है? ये साइबर सुरक्षा जांच को केंद्रीकृत करने में सहायक है, उसमें सहायता करता है। इसके अलावा साइबर स्वच्छता केंद्र है जो बॉटनेट क्लीनिंग और मैलवेयर विश्लेषण केंद्र है। अगला है राष्ट्रीय साइबर अपराध रिपोर्टिंग पोर्टल। ये एक नागरिक केंद्रित पहल है जो नागरिकों को साइबर अपराधों की ऑनलाइन रिपोर्ट करने में सक्षम बनाती है। साथ ही ये महिलाओं, बच्चों के खिलाफ होने वाले अपराध, विशेष रूप से बाल अश्लीलता, बाल यौन शोषण सामग्री, बलात्कार या सामूहिक बलात्कार से संबंधित ऑनलाइन सामग्री आदि की रिपोर्ट भी इसके जरिए की जा सकती है। तो ये कई तरीके के सरकारी प्रयास हैं जिनके जरिए सरकार साइबर क्राइम से निपटने का प्रयास करती है। तो जिस तरीके से हमने पूरे मामले को देखा कि क्या हमारी खबर थी और किस तरीके से गिटहब से जुड़ा जैसे मामला था और गिटहब की इस पर क्या प्रतिक्रिया रही, तो इस सब के मद्देनज़र अगर हम निष्कर्ष देखें तो दिल्ली पुलिस के साइबर सेल के मुताबिक गिटहब ने अभी तक जांचकर्ताओं को उपयोगकर्ताओं या आरोपी व्यक्तियों के विवरण नहीं सौंपे हैं। यानी कि गिटहब ने प्रतिक्रिया तो दी है, लेकिन उसने अभी तक आरोपियों का खुलासा नहीं किया है। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिकी एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने सर्ट इन के तहत एक उच्च स्तरीय जांच समिति बनाए जाने का भी निर्देश दिया है। इसके अलावा भारत में डेटा संरक्षण कानून की भी आवश्यकता है। तो आइए अब इस पूरे टॉपिक से जुड़ा हम प्रश्न देखते हैं। भारत में एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर की उपलब्धता और डेटा संरक्षण अधिनियम की कमी को ध्यान में रखते हुए गिटहब से जुड़ी घटना का विश्लेषण कीजिए। इस प्रश्न को लिखते हुए आप अपने उत्तर को 250 शब्दों में लिखिएगा और पूरे टॉपिक को मद्देनजर रखते हुए जिस तरीके से हमने डायमेंशंस में खोला है इस पूरे टॉपिक को, उसी के हिसाब से आप अपने प्रश्न को इसको समझते हुए अपने उत्तर लेखन की प्रैक्टिस कीजिएगा। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। मिलेंगे फिर किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।